Hello friends, welcome to my channel tech and investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं flipkart pay later emi अच्छा है आपके लिए कि ख़राब है। जी हाँ friends, flipkart pay later emi good और बैड, इस टॉपिक पे इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप tech and investment चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, अब फ्लिपकार्ट अगर आप यूज़ करते हैं और flipkart pay later emi अगर आप यूज़ करते हैं तो उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए पहले flipkart pay later emi के बेनिफिट के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आप जैसे जैसे परचेज करेंगे आपका आ, लिमिट इंक्रीज होता रहेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं your total approved credit is eighty thousand rupees. यहाँ पे अवेलेबल क्रेडिट है fifty two thousand three hundred three rupees. इसका मतलब ये है कि बाकी का अमाउंट हमने यूज़ किया है flipkart pay later में या flipkart pay later emi में। तो फ्रेंड्स, चलिए अब थोड़ा सा आ, इसके बारे में जानते हैं कि ये कैसे क्या चार्ज करता है। तो सबसे पहली बात तो ये फ्रेंड्स, अगर आपको ये खास बात है कि आपको पूरा एक महीने का टाइम देता है। हर महीने के एक तारीख को बिल जनरेट होता है। अगर आप किसी महीने के 25 डेट को, मतलब 25 तारीख को अगर आप कोई परचेज कर, परचेजिंग करते हैं तो नेक्स्ट एक तारीख को आपको वो बिल जनरेट हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप अगर कुछ भी परचेज़ करते हैं इस महीने के एक तारीख को, तो वो अगले महीने के एक तारीख को आपको बिल जनरेट होगा और पाँच तारीख के अंदर आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपको ए, अगर आप एक तारीख को कोई भी ऑर्डर प्लेस करते हैं तब आपको एक महीने का टाइम पीरियड मिलेगा। नहीं तो आप अगर दस को बीस को जैसा भी करते हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नेक्स्ट महीने के एक तारीख को बिल जनरेट होगा और आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो पहली बात तो ये है। उसके बाद फ्रेंड्स, अब अगर आप रेगुलर पेमेंट करते हैं तो रेगुलर जो है आपका क्रेडिट स्कोर भी इंक्रीज़ होगा और रेगुलर आपका क्रेडिट अमाउंट है वो इंक्रीज होता रहेगा टाइम टू टाइम। अब बात करते हैं फ्रेंड flipkart pay later के फ़ायदे के बारे में। यहाँ फ्रेंड्स, अब कोई बहुत ज़रूरी चीज़ है आपको परचेज़ करना है तो आप flipkart pay later से परचेज़ कर सकते हैं, उसका ईएमआई भी बना सकते हैं। अगर कोई बड़ा प्रोडक्ट है तो आप उसका ईएमआई भी बना सकते हैं और ईज़िली इंस्टॉलमेंट में आप उसको पेमेंट कर सकते हैं। तो ये तो फ्रेंड्स इसका फ़ायदा है flipkart pay later. अगर आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है तब तो आप जो है flipkart pay later एक्टिवेट करिए। अगर आपके घर में क्रेडिट कार्ड है या आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो flipkart pay later एक्टिवेट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको इसमें अगर आप ईएमआई बनाते हैं तो 24% का इंटरेस्ट रेट लगता है। तो चलिए थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं प्राइसिंग फ़ी एंड चार्जेस। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं up to thousand rupees usage fee five rupees, usage fee per month including GST five point nine. और इसके बाद आप एक हज़ार से तीन हज़ार का शॉपिंग करते हैं तब आपको इलेवन पॉइंट एट रुपीज़ का आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। Any amount greater than three thousand, यहाँ भी यूजेस फ़ी आपको फिफ्टीन रुपीज़ है। तो कहने का मतलब ये है कि ये आपको देना ही पड़ेगा एक्स्ट्रा पाँच दस पंद्रह रुपये जैसा भी आप शॉपिंग करेंगे। और अगर आप ईएमआई बनाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं pay later E M I E M I interest rate and processing fees three month twenty four percent का आपको इंटरेस्ट रेट लगता है। आप three month, six month, nine month, twelve month कुछ भी आप बनाइए, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो अब कोई भी जनरली क्रेडिट कार्ड होता है उसमें आपको किसी क्रेडिट कार्ड में eleven percent, fourteen percent, sixteen percent तो इस तरह का आपको इंटरेस्ट चार्ज लगता है। लेकिन यहाँ पे आपको डायरेक्ट चौबीस परसेंट इंटरेस्ट लग रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर घर घर में आपके क्रेडिट कार्ड है तो flipkart pay later emi ना करके आप जो क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं उससे आप ईएमआई बनाइए। बाकी जनरली जो प्रोडक्ट है flipkart pay later से पाँच दस पंद्रह रुपये मायने नहीं रखता। अगर एट ए टाइम आपको ऑर्डर करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये तो फ्रेंड्स इसके फ़ायदे हो गए। अब नुकसान क्या है friends, Flipkart pay later activate है आप में और कोई सेल चल रहा है, कुछ आपको परचेज़ करना है या परचेज़ नहीं करना है, आपने सेल देखा, आपको प्रोडक्ट अच्छा लगा और आप ऑर्डर प्लेस कर दिए, क्योंकि आपको अभी तो पैसा देना नहीं है, एक महीना या दो महीना बाद ईएमआई बना के देना है, तो आप जो है उसको परचेज़ कर लेते हैं और अननेसेसरी आपके ऊपर बर्डन पड़ जाता है। तो अगर आप flipkart pay later use कर रहे हैं तो अननेसेसरी गुड्स को आप परचेज़ नहीं करिए तब तो ठीक है, नहीं तो अगर आप परचेज़ करेंगे तो आपके ऊपर ही बर्डन होगा अननेसेसरी प्रोडक्ट लेने में। तो फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि आपको flipkart pay later एक्टिवेट करना चाहिए, लेकिन उसको अपने ज़रूरत के अनुसार, ज़रूरत के हिसाब से आपको यूज़ करना चाहिए ताकि आपके ऊपर कोई बर्डन ना हो। तो बहुत सारे ऐसे ज़रूरत की चीज़ें होते हैं जिसको आपको परचेज़ करना होता है, तो उसको आप परचेज़ करिए बिल्कुल जो भी आपका रिक्वायरमेंट है, और जो अननेसेसरी है जिसके बिना भी काम चल सकता है तो उसको आप परचेज़ ना ही करिए तो बेहतर है। बाकी मेरा ये एडवाइस है कि आपके घर में अगर कोई क्रेडिट कार्ड है तब आप flipkart pay later से ईएमआई बनाने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन flipkart pay later आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसमें पाँच दस पंद्रह रुपये यूजेज चार्ज लगता है जो कि नॉर्मल है, मिनिमल है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं और flipkart pay later को आप एक्टिवेट कर सकते हैं बेझिझक। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक flipkart pay later emi या flipkart pay later को एक्टिवेट नहीं किया है तो बिल्कुल एक्टिवेट करिए और उसका लाभ उठाइए। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।